बिकाम फानलियर के हिंदी मेडियम के एडवांस इडिस्टाटिस्टिक सब्जिक्ट में यूनिट टू रिगिरेशन अनालिसिस का आज हम पाट पड़ेंगे इसका एक प्राप्लम आज हम करेंगे यहाँ पर अपने को X variable है Y variable है X square है Y square है XY अपने को प्राप्लम में X और Y variable दिया गया है और अपना फार्मला के मुताविक अपने को X square Y square और X y यह तीनों calculate करना पड़ता है पहले X variable है 15321173 ऐसा दिया गया है और Y variable में 61001215 ऐसा variable दिया गया है फिर अपने को X square नितालना है तो X जो value है इसको square करेंगे 1 1s are 1, 5 5s are 25, 3 3s are 9, 2 2s are 4, 1 1s are 1, 1 1s are 1, 7 7s are 49, 3 3s are 9 और next Y square करेंगे 6 6 6 are 36, 1 1s are 1, 0 0s are 0, 0 0s are 0, 1 1s are 1, 2 2s are 4, 1 1s are 1, 5 5s are 25 ऐसा हो गया Y square आप चालेंगे X, Y, X into Y, X, Y का मतलब है X into Y, यह X है यह Y है तो 1 into 6, 6, 5 into 1, 5, 3 into 0, 0, 2 into 0, 0, 1 into 1, 1, 1 into 2, 2, 7 into 1, 7, 3 into 5, 40 अब आपने को यह सभी variables जो है अपने निकालेंगे अभी उसकी summation करना है सबसे पहले क्या है? Summation of X Summation of X आएगा आएगा आपने को total 23 अद दूसरा summation of Y आएगा आएगा आपने को 16 फिर उसके बाद Summation of X स्क्वेर यह आएगा अपने को 99 उसके बाद Summation of Y स्क्वेर आएगा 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 आपने को 68 फिर उसके बाद Summation of XY आएगा आएगा आपने को 48 सबसे पहले अपने को एक-एक हार्मुला निकाला है पहला क्या है? X on X on Y रिकानने के लिए अपने का फॉर्मुला क्या है X minus X bar is equal to BXY into Y minus Y bar यह है X on Y का फॉर्मुला है तो यह B on X BXY कैसे करेंगे BXY को coefficient of the X on Y बोलते हैं coefficient of the X on Y regression equation बोलते हैं तो पहले BXY calculate करेंगे तो BXY कैसे रहता BXY is equal to N into Sigma X Y minus Sigma X into Sigma Y by N into Sigma Y square minus Sigma Y whole square अभी अपने पास important चीज यह है कि अपने को X bar और Y bar भी calculate करना है लेकिन यह का फॉर्म लाएगा यह फाइंड ओट करने के बाद X bar और Y bar की calculation कीज़े होगी लेकिन आपना already X bar के लिए Sigma X is equal to 23 निकाला तो X bar is equal to 23 by 8 यह क्या है Sigma X by N Sigma X by N Sigma X कितना? 23 23 by 8 कितना value आएगा? 2.88 अब इसे Y by B calculate करें Y कितना आया? 16 16 by 8 इसका value क्या? 2 है तो X bar और Y bar दोनों calculate हो गया है अब यह अपने को BXY निकाला है BXY मने क्या है? Coefficient of Regression Equation X on Y ठीक है? अब आपने पास 8 N क्या है? 8 है 8 है कितना valuables है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 valuables है So N is equal to 8 अब यह अपने को यह फामुला में डालना है 8 into Sigma XY value कितना आया? 48 Minus Sigma X कितना आया? Sigma X 23 Into Sigma Y 16 By N कितना? 8 Sigma Y square कितना आया? 68 Minus Sigma Y कितना आया? 16 16 square तो इसका अगर अपने कालकुलेट करेंगे इसका value आएगा अपने को 0.056 अब यह जो value आया है इसको यह फामुला में डाले है फामुला क्या है X minus X bar is equal to BX1 into Y minus X bar Y minus Y bar X minus X bar X bar value कितना है? 2.88 अब BXY value कितना है? 0.056 0.056 अब Y minus Y bar Y bar कितना है? 2 तो इसको अगर कालकुलेट करेंगे अपने को फामुला आएगा अब अपन करेंगे Y on X अब अपन करेंगे Y on X Y on X की कर्कुलेटरिशन कैसे होगी? Y on X का फामुला क्या है? Y minus Y bar is equal to D Y X into X minus X bar अब D Y X कैसे करेंगे? D Y X is equal to N into Sigma X bar minus Sigma X into sigma X square minus sigma X whole square चीक है? अब अब अपने का का में करना है? 8 into sigma X में वैलू कितना है? 48 OK minus sigma X into sigma में कितना है? 23 into 16 Y अब सिग्मा X square सिग्मा X square की वैलू कितना है अपने पास? सिग्मा X square का वैलू? 99 8 into 99 minus सिग्मा X वैलू? 23 23 whole square इसका वैलू आपने को calculate करना है जबाद 0.061 अब ये वैलू को अपने इंपूट करेंगे अपना फार्मूला में तो अपना फार्मूला क्या है? Y minus V bar is equal to BYX into X minus X bar So Y minus V bar कारेंगे Y minus V bar कितना है? 2 BYX का वैलू कितना है? 0.061 X minus X bar कितना है? आपने को पता है 2.88 2.88 X bar value 2.88 अब ये value के calculate गरेंगे तो अपने को इसका equation आएगा Y is equal to 0.61 X plus 1.82 43 ये हो गया अपना एक X on Y का value हो गया और Y on X का value हो गया पर एक्जामपल अपने को येसा question भी दिया गया इफ X is equal to 5 find Y अगर X value 5 दिया है और Y value find out करना है तो आपने को Y value इदर आया है ना तो Y is equal to So ये फार्मूला में डालेगे Y is equal to 0.061 और X value कितना है? 5 ये 5 यहां पर डालेगे plus 1.8243 अभी अपने को ये फार्मूला कैसे आएगा? Y is equal to 0.061 x 5 plus 1.8243 अभी इसको चलकुलेट करने Y is equal to 0.305 plus 1.8243 अभी ये दोनों को आपर लेगे? तो Y is equal to पर एग्जामपल 2.129 ये आएगा Y value ओइसे ही पर एग्जामपल इफ Y is equal to 2 पाइड एक्शन ऐसा बताया तो अपने पास X का X on Y है ऐसा Y on X है जैसे भी हो अपने को Automatically जो भी एक value दिया जाएगा वो value को दूसरी उसकी formula में डाल के उसी का value करना है ओके? Thank you very much Next lesson में अपने पढ़ेंगे shortcut method या deviation method में अपने को calculate करने के लिए अपन पढ़ेंगे ओके? Thank you very much for you